हेलो क्लास एट्थ, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class 8 geography का चैप्टर नंबर 3 और चैप्टर का नेम आप देखो mineral and power resources. तो देखो इस वीडियो में हम इस चैप्टर के Question Answer को सॉल्व करेंगे और अगर आपने चैप्टर पढ़ लिया है तो काफ़ी अच्छी बात है, आपको Question Answer अच्छे से समझ में आएंगे। लेकिन अगर आपने चैप्टर नहीं पढ़ा तो एक बार आप चैप्टर को पढ़ लेना, ठीक है, ताकि जो Question Answer हैं वो समझने में आपको आसानी हो। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा चैप्टर की, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो, या फिर नॉर्मली आप यूट्यूब पर सर्च करो, किसी की भी वीडियोज़ वहाँ पर आ जाएगी, उसको आप पढ़ लेना, ठीक है। स्टार्ट करते हैं Question Answer को। सबसे पहला क्वेश्चन आपके पास आता है पेज नंबर 37 में, एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर 1 देखो, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, ठीक है। इसके अंदर कुछ आपको पॉइंट्स में क्वेश्चन पूछे हैं। Name any 3 common minerals use by you every day, ठीक है। अब आपको 3 ऐसे कॉमन मिनरल्स बताने हैं जो आपके द्वारा डेली यूज किए जाते हैं, ठीक है। तो जैसे कि क-, कैसे, कौन है वो, देखो सॉल्ट, सॉल्ट हम देखो हर रोज अपने खाने में खाते हैं, ठीक है। Gold and copper are 3 common minerals we used every day. अब देखो what is an ओर, अब ठीक है ओर क्या होता है ये आपको बताना है। Where are the ores of metallic minerals generally located, अब जो मेटेलिक मिनरल्स होते हैं इनके ओर कहाँ पर मिलते हैं, ठीक है, नॉर्मली हमें। तो देखो rocks from which minerals are mined are known as ores, ठीक है। अब बड़े बड़े चट्टान होते हैं, पत्थर होते हैं, ठीक है, जिनसे कि क्या करते हैं हम मिनरल्स को माइन करते हैं, तो उन चट्टानों पत्थरों को हम बोलते हैं ओर्स, ठीक है। For any material to be called ore of any mineral it must contain minimum adequate quantity of that mineral so that it can be extracted profitably. अब देखो जो रॉक जो, अ, ओर होता है, ठीक है, उसमें अगर कोई mineral है, कोई मेटल उसमें अगर है तो साथ में बहुत सारी गंदगी भी होती है, ठीक है। तो उसको हम ओर तभी कहेंगे जब उसमें से जो मेटल है उसको निकालना हमारे लिए प्रॉफिटेबल होगा, ठीक है। अब देखो जो उसके जिस, अ, उस ओर में जितना मेटल है, जितना mineral है, उसको निकालने में अगर हमको उस जो मि-, निकला हुआ mineral है उससे ज़्यादा खर्चा हो जा रहा है तो वो फिर किसी काम का नहीं होता, ठीक है। तो देखो चैप्टर पढ़ना आप देखो वहाँ पर अच्छे समझ में आपको आ जाएगा। बाकी देखो Question Answer मैं आपको यहाँ पर जितना हो सकता है मैं समझा रहा हूँ। बाकी देखो थर्ड क्वेश्चन है, name 2 regions rich in natural gas resources. अब आपको 2 ऐसे रीजन बताने हैं जहाँ पर नेचुरल गैस के रिसोर्सेज जो हैं वो बहुत अधिक मात्रा में है, ठीक है। तो देखो Russia and Norway are 2 regions rich in natural gas resources, ठीक है। जो प्राकृतिक गैस के रिसोर्सेज हैं तो रशिया और नॉर्वे में काफ़ी सारे हैं, ठीक है। आगे देखो which source of, uh, energy would you suggest for rural areas, ठीक है, कोस्टल एरियाज और एरिड रीजन्स। अब देखो आपको बताना है कि कौन सा सोर्स ऑफ एनर्जी आप इन एरियाज के लिए सजेस्ट करोगे, ठीक है। देखो पहला आप लिखोगे रूरल एरियाज में आपको पता है biogas energy for rural areas, ठीक है। जो, अ, आपको पता है जो रूरल एरियाज होती है वहाँ पर लोग काफ़ी ज़्यादा बायोगैस एनर्जी बनाते हैं, ठीक है, बायोगैस बनाते हैं गोबर गाय भैंसों के से, ठीक है। आगे देखो अ, अगला क्वेश्चन है आपके पास, अ, अच्छा जो अगला पॉइंट है उसमें hydel and tidal energy for coastal areas, ठीक है। जो कोस्टल एरियाज होते हैं वहाँ पर हाइडल एनर्जी और टाइडल एनर्जी ये सारे यहाँ पर यूज हो सकते हैं। ये जो वर्ड्स है ना ये आपके लिए हो सकता है नए हो, ठीक है। चैप्टर पढ़ोगे तो वहाँ पर आपको अच्छे समझ में आएगा कि हाइडल एनर्जी और टाइडल एनर्जी क्या होते हैं। Wind and solar energy for arid regions, ठीक है, जो विंड और सोलर एनर्जी है क्योंकि वहाँ पर हवा भी काफ़ी चलते हैं, ठीक है। फिर देखो Give five ways in which you can save energy at home. अब आपको पांच ऐसे तरीके बताने हैं जिनके द्वारा आप अपने घर पर एनर्जी को बचा सकते हो, ठीक है। वो एनर्जी किसी भी तरह की हो सकती है, ठीक है। तो देखो फर्स्ट है यहाँ पर five ways in which energy can be saved. तो देखो यहाँ पर पहला है आपका स्विचिंग ऑफ लाइट, ठीक है। जब आपको नहीं चल, uh, कुछ इनकी ज़रूरत नहीं होती, lights, fan and other electric appliances when not in use, जब हमको इनकी ज़रूरत नहीं होती तो हमें इन्हें बंद कर देना चाहिए, ठीक है। अगला देखो, by seeing to it that electrical devices are operating efficiently, for example defrosting refrigerator regularly and not keeping the refrigerator door open for longer than necessary. अब देखो बहुत सारी चीज़ें हमें ऐसे ही ध्यान देनी चाहिए कि जो हमारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज है उनको जब हम ऑपरेट कर रहे होते हैं तो उनको हम एक मतलब जितनी हमको ज़रूरत है उसी मात्रा में ऑपरेट करें, ठीक है। जैसे कि जो रेफ्रिजरेटर है, ठीक है, फ्रिज होता है जो हमारा, उसका दरवाज़ा हमें ज़्यादा देर तक नहीं खोलना चाहिए क्योंकि उससे क्या होती है फिर दोबारा फ्रिज उसको ठंडा, खुद को ठंडा करने में और ज़्यादा एनर्जी यूज़ करेगा। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, ठीक है। अगला पॉइंट आप लिखोगे यहाँ पर using energy efficient devices such as fluorescent bulbs and tubes, ठीक है। अब हमको देखो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, जैसे आपको पता है दो तरह के बल्ब्स होते हैं, एक फिलामेंट वाले होते हैं, ठीक है, आपने देखे होंगे जो येलो कलर में जलते हैं, ठीक है, और अगर दूसरे होते हैं फिर ट्यूबलाइट्स होते हैं, फ्लोरेसेंट बल्ब्स होते हैं। तो हमें वो वाले यूज़ करने चाहिए जिसमें एनर्जी को हम ज़्यादा से ज़्यादा बचा सकें। जैसे कि जो फ्लोरेसेंट बल्ब होते हैं, ट्यूबलाइट्स होते हैं, वो क्या करते हैं, वो बहुत कम मात्रा में बिजली की खपत करते हैं, ठीक है, और हमको अच्छी रोशनी देते हैं। बाकी जो आपने देखे होंगे सौ वॉट के येलो कलर के बल्ब्स होते हैं, वो बहुत ज़्यादा एनर्जी यूज़ करते हैं। आगे देखो using energy efficiently while cooking, जब हम खाना बना रहे होते हैं, ठीक है, for example keeping the lids of pan on while cooking, ठीक है। अब जो हमारे पैन होता है या फिर ये प्रेशर कुकर होते हैं, इन सब के हमको ढक्कन बंद करके रखने चाहिए, ठीक है। उससे क्या होता है, जल्दी हमारा खाना बनता है। Unplugging electrical devices when not in use prevent leakage of electricity. अब देखो बहुत सारे इलेक्ट्रिकल डिवाइस होते हैं, जब हमको उनकी इस्तेमाल नहीं होता तो उस वक्त हमें उनको अनप्लग कर देना चाहिए, ठीक है। इससे क्या होगा, हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो भी सेव होगी, ठीक है। आगे देखो अगला क्वेश्चन है, टिक द करेक्ट ऑप्शन आपको दे रखे हैं। Which one of the following is not a characteristics of mineral, ठीक है, यानी कि जो नहीं है तो इसका आप लिखोगे they are inexhaustible, ठीक है। अब देखो आपको पता है कि जो हमारे मिनरल्स होते हैं ये एग्जॉस्टिबल हैं, ठीक है, ये एक ना एक दिन खत्म हो जाएंगे, ठीक है, ऐसा नहीं है कि हमेशा नए नए आते रहेंगे हमारे पास। अगला देखो which one of the following is not a producer of mica, यानी कि इनमें से कौन सा जो मतलब स्टेट है जो कि माइका का प्रोड्यूसर नहीं है। नोटा का मतलब होता है नहीं, ठीक है, नॉट यहाँ पर होना चाहिए आपका not a producer of mica, ठीक है, तो नोटा एक साथ लिखा हुआ है, समझ लेना। तो यह है आपका कर्नाटका, ठीक है, कर्नाटका माइका का प्रोड्यूसर नहीं है। आगे देखो which one of the following is leading producer of copper in the world, ठीक है, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा कॉपर मतलब सबसे ज़्यादा मतलब दुनिया में कॉपर सबसे ज़्यादा बड़ा प्रोड्यूसर इनमें से कौन है, तो आप लिखोगे चिली, चिली देश, ठीक है। Which one of the following practices will not conserve LPG in your kitchen, ठीक है। अब ये जो तरीके हैं इनमें से कौन सा तरीका है जो कि एलपीजी कंजर्व नहीं करेगा तुम्हारे किचन में, तो आप लिखोगे इसमें आंसर लिखोगे cooking food in an open pan kept on low flame. अब देखो जो आप खाना बना रहे होते हैं, ठीक है, अब उसको पैन को आप अगर खुला छोड़ दोगे तो उससे क्या होगी, वहाँ पर ज़्यादा गैस खर्च होगी आपके पास, ठीक है। अगला देखो गिव रीजंस आपको दिए हैं। पहला है आपके पास environmental aspect must be clearly, carefully looked into before building huge dams, ठीक है। अब हमको क्या करना चाहिए, इन्वायरमेंट, अगर हम कहीं पर बड़े बड़े डैम्स बना रहे हैं तो सबसे पहले हमको वहाँ पर आसपास का इन्वायरमेंट ये सारी चीज़ें देख लेनी चाहिए कि किस तरीके की हैं, ठीक है। देखो इस पर आपको बताना है, रीज़न बताना है आपको। देखो environmental aspect must be carefully looked into before building huge dams because of the following reason. ये आपको रीजन दे रखे हैं। Dams create imbalance in the earth equilibrium, ठीक है। अब जो डैम्स बनते हैं बड़े बड़े, तो आपको पता है कहीं पर अगर डैम बनेगा तो उस डैम का कंसंट्रेशन, उसका मास बहुत ज़्यादा हो जाता है वहाँ पर, जो कि पृथ्वी के इक्विलिब्रियम को हिलाता है, ठीक है। अगला देखो deforestation leads to environmental pollution. अब देखो जो डिफॉरेस्टेशन होता है यानी कि जो पेड़ों की कटाई होती है, इससे क्या होता है, इन्वायरमेंट में बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होने लगता है, ठीक है। क्योंकि आपको पता है जो पेड़ पौधे होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं। पीपल बिकम डिस्प्लेस। अब देखो जहाँ पर डैम बनेगा तो वहाँ पर के लोगों को भी वहाँ से हटाना होगा, ठीक है, उनको डिस्प्लेस करना होगा वहाँ से। सिटीज़ विलेज टाउन्स में require shifting causing lots of hardships of for the people, ठीक है। अब जो सिटीज़ हैं, विलेज है, टाउन्स है, वहाँ पर आपको बहुत सारे लोगों को शिफ्ट करना होगा इन सारे जगहों से, ठीक है। फ्लड्स थ्रेट्स लूम लार्ज, अब जब बहुत सारे एरिया में बाढ़ आने के भी चांसेस बन जाते हैं, अर्थक्वेक जैसे, और silting of lakes is a problem. आगे देखो सेकंड आपका most industries are concentrated around coal mines. अब देखो बहुत सारी इंडस्ट्रीज जो होती हैं वो जो कोल के माइंस होते हैं, ठीक है, कोयले के जो खाने होती हैं उनके आसपास बनी हुई हैं। तो आपको पता, आपको बताए मतलब बताना है यहाँ पर कि ऐसा क्यों है, ठीक है। तो देखो coal is used as a source of energy and power and also as a raw material in most of the industries. अब देखो कोल का इस्तेमाल बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ में होता है, ठीक है, एज अ सोर्स होता है, ठीक है, सोर्स ऑफ एनर्जी होता है, पावर होता है, या फिर वो बहुत सारी कंपनियां उसको रॉ मटेरियल के तौर पे भी यूज़ करती हैं। इसीलिए जो hence most industries are concentrated around coal mines of the purpose saving cost of transportation of coal. तो इसीलिए जो बहुत सारी कंपनियां हैं वो उन्होंने अपनी कंपनियां जो कोयले के खाने हैं उनके आसपास ही लगा दी हैं, ताकि जो कोल का ट्रांसपोर्टेशन है इधर से उधर ले जाने में ज़्यादा खर्चा ना आए, ठीक है। तो देखो यहाँ पर उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया।
अगला देखो, petroleum is referred to as black gold. अब जो पेट्रोलियम है उसको हम एक ब्लैक गोल्ड के नाम से जानते हैं, ठीक है, ब्लैक गोल्ड हम उसे कहते हैं। क्यों कहते हैं, आपको इसका रीज़न बताना है। तो देखो इसका उत्तर आप लिखोगे, यहाँ पर आपका आंसर होगा, एक minute, petroleum is referred to as black gold because it is black in colour in the crude form and its derivative are extremely valuable as petroleum itself. अब देखो पेट्रोलियम को ब्लैक गोल्ड इसलिए कहते हैं, एक तो ये ब्लैक कलर का होता है, ठीक है, मतलब थोड़ा डार्क कलर का होता है इसलिए उसे ब्लैक कहते हैं हम, और दूसरा ये बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल भी है, जैसे कि जो हमारा पेट्रोल खुद है, ठीक है, पेट्रोल डीजल ये सारी चीज़ें क्या हैं, बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल भी हैं, ठीक है, तो इसलिए इसको ब्लैक गोल्ड कहते हैं, जैसे कि गोल्ड भी वैल्यूएबल होता है। Today it is almost inevitable in our day to day life, ठीक है। अब देखो आज के टाइम पे ये हमारे सबके जीवन में बहुत ज़्यादा मतलब दखल अंदाजी करता है, ठीक है, यानी कि हमारे चारों तरफ घूमता है। पेट्रोलियम देखो कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर हमें कहीं भी जाना होता है, गाड़ियों से जाते हैं, किसी भी चीज़ से जाते हैं, तो हर जगह में पेट्रोलियम का इस्तेमाल होता है, ठीक है। गाड़ियाँ जो चलती हैं पेट्रोलियम से चलते हैं। A variety of products like kerosene, diesel, petrol, wax, plastic, lubricants, etc. are produced from these minerals resources, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें इन्हीं से हमें मिलती हैं। अब देखो quarrying can become a major environmental concern. आगे देखो quarrying can become a major environmental concern because of the following reason. अब देखो वो क्या रीजन है, it may destroy the humus of soil which is much required for the growth of plants, ठीक है। इसके कारण क्या हुआ, देखो जो हमारी मिट्टी है उसमें जो ह्यूमस है, ठीक है, वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा, जो कि हमारे पेड़ पौधों के लिए, हमारे प्लांट्स के लिए, हमारे क्रॉप्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। It produces a lot of noise pollution due to use of explosive at time in order to break the huge chunk of rocks, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा नॉइज पॉल्यूशन भी करता है, ठीक है। आगे देखो it in the process of quarrying lots of dust is generated which cause air pollution and also occupational hazard, ठीक है। अब देखो क्वेरिंग करते वक्त क्या होता है, बहुत सारा डस्ट भी जनरेट होता है जिससे कि एयर पॉल्यूशन होता है, ठीक है, वो हवा में मिलेगा। आगे देखो blasting done in the process of quarrying generate vibration which damage in the nearby buildings, dams और एनी अदर सिमिलर स्ट्रक्चर। और जब ये ब्लास्ट होता है इतना भयंकर, तो इसके कारण क्या होता है, बहुत सारे जो आसपास की बिल्डिंगें होती हैं, डैम्स होती हैं, बहुत सारे जो स्ट्रक्चर्स होते हैं बनाए हुए, उनमें भी क्रैक्स आ जाते हैं, वो कमज़ोर हो जाते हैं, ठीक है। आगे देखो डिस्टिंग्विश बिटवीन द फॉलोइंग, इनके बीच में आपको अंतर बताना है। तो देखो conventional and non conventional source of energy, इनके बीच में आपको बताना है। तो देखो जो कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी हैं have been in common use for a long time, ये बहुत लंबे समय से आम आदमी के जीवन में यूज़ होते रहे हैं, ठीक है, कॉमन यूज़ है इसका। और ये जो non conventional source of energy, इसमें आप लिखोगे आर नॉट कॉमनली यूज, ठीक है, आर नॉन आर मतलब आमतौर पे ये यूज़ नहीं होते, आर जनरली एग्जॉस्टिबल, ठीक है, ये यानी कि ये ख़त्म होने वाले हैं, ठीक है, ये ख़त्म हो सकते हैं जब इनका हम लगातार यूज़ करेंगे, लेकिन ये क्या है, इनएग्जॉस्टिबल हैं, ठीक है, ये ख़त्म नहीं होंगे कभी। आर मोस्टली पॉल्यूटिंग, ये बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन फैलाते हैं, लेकिन ये पॉल्यूशन नहीं फैलाते। आगे देखो एग्जाम्पल है फायरवुड, कोल, इसके एग्जाम्पल ये हैं, इसके एग्जाम्पल है solar energy and nuclear energy.
आगे देखो, आगे आप लिखोगे यहाँ पर अगला है आपका बायोगैस एंड नेचुरल गैस, ठीक है। तो बायोगैस आप देखो forming, formed using organic waste such as dead plant and animal matter, animal dung and kitchen waste, ठीक है। तो जो ऑर्गेनिक वेस्ट होता है, आपका बायोगैस जो है वो किस तरह से बनता है, इन सब चीज़ों के जो कंपोस्ट बनाते हैं उससे बनता है, ठीक है। Is a non conventional source of energy. बाकी देखो natural gas found along with petroleum deposit and get released when crude oil is brought to the surface, ठीक है। जो नेचुरल गैस होती है वो नेचुरली बनती है, ठीक है, अपने आप वो बनी हुई है, ठीक है, और ये एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज होती हैं। आगे देखो is a conventional source of energy, is easily available specially in rural areas, ठीक है। जो बायोगैस होता है वो नॉर्मली हमें आमतौर पे मिल जाता है और स्पेशली जो रूरल एरियाज होते हैं वहाँ पर मिलता है। It is not easily available, very few countries have sufficient natural gas resources reserves of their own, ठीक है। बहुत ही कम कंट्रीज है जिनके पास अपने नेचुरल गैस रिजर्व हैं। Is polluting, causes green house effect as it releases carbon dioxide, ठीक है। और it is a cleaner fuel used as a domestic fuel for cooking and lightning. ये एक डोमेस्टिक फ्यूल है, ठीक है, घर का मतलब घर में बना लेते हैं लोग इसे, और ये खाना बनाने के काम या फिर उजाला करने के काम आता है। और ये used as a domestic fuel as well as an industrial fuel. अब देखो ferrous and non ferrous mineral आपको बताना है। तो देखो फेरस में आप लिखोगे a metallic mineral that contain iron, ठीक है, एक मेटलिक mineral होता है जिसमें कि आयरन पाया जाता है। नॉन फेरस होता है a metallic mineral that does not contain iron. फिर एग्जाम्पल हो गया आपका आयरन और, और यहाँ पर मैंगनीज, और इसमें आपका एग्जाम्पल हो गया गोल्ड एंड सिल्वर। आगे देखो metallic and non metallic minerals, इसमें आप लिखोगे mineral, मेटलिक mineral में आप लिखोगे a mineral containing metal in raw form, ठीक है। आगे देखो नॉन मेटलिक में आप लिखोगे a mineral not containing metal. और लास्ट आपका यहाँ पर इसके एग्जाम्पल आप लिख दोगे बॉक्साइट, आयरन ओर, और इसके एग्जाम्पल आप लिख लोगे लाइमस्टोन और जिप्सम, ठीक है। तो क्लास एट्थ यहाँ पर आपके इस चैप्टर के सारे Question Answer कंप्लीट हो जाते हैं। एंड आप क्लास एट्थ अदर सब्जेक्ट के Question Answer वीडियोस भी modern masterji के चैनल पर देख सकते हैं, मैंने सभी पे वीडियो बना रखी है। बाकी तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें। बाय।